स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। आज हम लोग बात करेंगे Printed Circuit Board यानी कि PCB के बारे में। तो आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले ये है क्या, ये समझिए बैकबोन है सारे इलेक्ट्रॉनिक्स का। आज के टाइम में कोई भी बना हुआ इलेक्ट्रॉनिक्स इसमें ज़रूर, इसका ज़रूर इस्तेमाल करेगा। आपको यहाँ पे डिस्कशन नहीं करना है, गेस नहीं करना है, गारंटीड है। तो इसमें तो आपको कोई बात नहीं है। और प्लस ये समझिए ये बहुत सारे और कंपोनेंट के लिए बेस के तौर पे काम करता है। यानी कि आपका मोबाइल फ़ोन में एक PCB बनता है तो आपका सिस्टम ऑन चिप लगता कहाँ है? PCB पे लगता है। आपका मेमोरी चिप कहाँ लगता है? PCB पे लगता है। आपका एलसीडी डिजिटाइजर कहाँ लगता है? वो उसमें लगता है, PCB में लगता है। तो PCB हर एक चीज़ के लिए एक बेस फिजिकल जैसा भी काम करता है। इलेक्ट्रिकली तो करता ही है, फिजिकल भी रहता है कि आप सामान लगाओगे तो लगाओगे कहाँ। तो इसीलिए PCB का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा रहता है। और PCB को बनाने के लिए बहुत सारे कंपोनेंट लगते हैं, लेकिन इसका दो कोर एलिमेंट है। पहला है fiberglass, जिसका इस्तेमाल करके ये जो परत बनाया जाता है, सैंडविच समझ लीजिए, ये बनाया जाता है पहला। दूसरा, इसके ऊपर कॉपर की एक शीटिंग की जाती है और उसमें ही सारा तिकड़म बना के बनाया जाता है आपका। तो ये दो मेन एलिमेंट होता है। फिर इपॉक्सी इपॉक्सी लगा के और मल्टी लेयर का बनाने का काम किया जाता है। और कनेक्शन करने के लिए ड्रिल किया जाता है। ड्रिल करके डिपेंड करता है कि कई बार ड्रिलिंग हो गई जो अंदर से अंदर में ही रहे, आपको बाहर से दिखेगा भी नहीं, एक्सरे जब तक आप नहीं करते हैं तो वो रहता है कि मतलब अंदर का कोई दो लेयर को मिक्स करना है। कभी-कभी होता है कि ऊपर वाले लेयर को थर्ड लेयर से जोड़ना है या ऊपर वाले को मतलब आखिरी लेयर से जोड़ना है तो ड्रिलिंग होगा। या ड्रिलिंग कभी-कभी ऐसा होगा कि उसमें आपको स्क्रू लगाने का जगह मिल जाए ग्राउंडिंग के लिए, ऐसा कभी-कभी किया जाता है। कंप्यूटर के केस में वहीं पर कूलर के लिए स्लॉट दिया जाता है। तो यही है PCB. अब बात करते हैं PCB का Logic क्या है। तो समझना होगा कि PCB से पहले क्या था, या अगर बिना PCB के आप करेंगे तो करेंगे क्या। आप इस तरह कुछ हौच-पौच बनाने वाले हैं जिसमें आपका सारा तार जो है खुला एक्सपोज रहेगा, क्योंकि कंपोनेंट्स आपके पास तब भी रहेंगे, आपके पास तब भी रजिस्टर रहेगा, तब भी ट्रांजिस्टर रहेगा, तब भी कैपेसिटर रहेगा, तब भी इंडक्टर रहेगा। जोड़ने के लिए आपको इस सबको केबल का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो केबल का जगह जो था, मतलब केबल जो ऐसा हौच-पौच बन जाता था, चिड़ियाघर जो बन जाता था, इसको हटा के हम लोग कॉपर ट्रेस से काम करते हैं। यानी कि जो मैंने आपको बताया fiberglass पे, fiberglass से कॉपर बाउंडेड रहता है, तो कॉपर ऐसे नहीं उखड़ जाएगा। तो वहाँ पे आप Etching करके ऐसा कर देते कि एक पटरी जैसा बना दो, उसमें वो तार जैसा बिहेव करने लगता है। और इंसुलेशन के लिए दो चीज़ का इस्तेमाल किया। पहले तो बताया वो जो फाइबर है वो इंसुलेटर का पहला लेयर है, और क्योंकि समझिए अगर आप दो खुला तार को रख देंगे वो एक दूसरे को टच कर सकता है, तो इसीलिए फाइबर में उसका सटा होना, प्रिंटेड होना ज़रूरी है ताकि वो उखड़ ना जाए। और ऐसे रहने से पहला तो वो हो गया कि आपका फाइबर नीचे का तक इंसुलेशन दे रहा है, ऊपर आप रख सकते हैं कोई दूसरा चीज़ ना छुए, पहला तो हो जाता है। दूसरा, दो भी ट्रेस अगर आप बनाते हैं, मान लीजिए एक तार आप बनाते हैं, फिर दूसरा जो आप बनाएंगे कभी भी ऐसा नहीं करेंगे उसको छुए, उससे थोड़ा सा गैप, डिपेंड करता है आपका वोल्टेज कितना कितना एम्पेयर है, उसके हिसाब से आप गैप दे देंगे, भैया इसको टच मत करो, ऐसे करके आप इंसुलेशन कर लेते हैं। तो तार भी बन गया, इंसुलेशन भी हो गया।
और फिर माउंटिंग करने के लिए जैसे आपको रजिस्टर लगाना है, प्लग्स लगाने हैं, होस लगाना है, वो सब करने के लिए आप आराम से छेद कर देते हैं PCB में। तो PCB में समझिए आप आराम से माउंटिंग, इंटरकनेक्शन, ये सारा काम किया जा सकता है। और इससे कंस्ट्रक्शन जो है काफ़ी क्लीन हो जाता है। बस समझिए अगर इस तरह का कोई बोर्ड दे दे कि भैया रिपेयर करो या देखो या समझो, या इस तरह का कोई दे दे जो प्रोटोटाइप में आपको कई बार देखने को मिलेगा, आपका दिमाग से धुआं निकल जाएगा। PCB में आराम से PCB का एक मैनुअल साइड में रखिए, आराम से देख के समझ लीजिए क्या करना है, कैसे करना है, बहुत है। और इसका सबसे बड़ा असर ये होता है कि ये मास प्रोडक्शन पॉसिबल कर देता है। ये बात समझना बेहद ज़रूरी है। मैं बार बार कहता हूँ कि लैब में ऑलमोस्ट हर कुछ बन जाता है, हर चीज़ बन जाता है। आप अपने घर में एक ठो कंप्यूटर बनाना चाहेंगे बना ही लेंगे, क्या उसे मास प्रोड्यूस कर सकते हैं कि नहीं, वहीं पर 99.99% चीज़ फेल हो जाता है। तो ये जो technology यानी PCB Manufacturing जो है, यही ऐसा चीज़ बना जिसके कारण से इलेक्ट्रॉनिक्स इतना सस्ता हो गया, क्योंकि ये पूरा दुनिया में मास प्रोडक्शन इसका किया जा सकता है और इसका technology इतना स्पीड से डेवलपमेंट हो गया कि हम लोग मतलब तीन चार लेयर का PCB मुंह दिखाई का खरीद लेते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, नॉर्मल है। तो वही समझिए पूरी इलेक्ट्रॉनिक्स की दुनिया जो इतना कॉमन हो गया वो सिर्फ और सिर्फ इसी कारण से हुआ कि PCB सस्ता हुआ। क्योंकि कई बार लोग बोलते हैं ना सेमीकंडक्टर सस्ता हो गया, सेमीकंडक्टर आप लगाओगे किसमें, तो इसीलिए समझना बेहद ज़रूरी है कि ये technology अगर नहीं होता तो हम लोग लाइक कहिए नाइनटीन सेवेंटी एट्टी का ही technology पे लटके रहते, इतना मिनिचराइजेशन पॉसिबल ही नहीं होता। चाहे सिलिकॉन कितना भी आगे चल जाए, क्योंकि उसको एंड में तो लगाना पड़ेगा ना कैपेसिटर, रजिस्टर और वो सब, और वो सब अगर आपको करना पड़ा पुराने तरीके से तो भी आपका कंप्यूटर उतना छोटा नहीं हो कि आपके पॉकेट में रख दिया जाए। तो ये Logic है इसका। अब बात करते हैं इसे बनाया कैसे जाता है। यहाँ पे ये समझिए ये बहुत ही इन्वॉल्व कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर है, तो हम इसका कोर स्टेप्स को समझा देते हैं और नीचे मैंने खूब सारे वीडियो इसको देख के आपको एक पूरा अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा, वो एक्चुअल फैक्ट्री का टूर है। तो पहले आप समझिए आप डिज़ाइन बनाते हैं कि मेरे को करना क्या है। Printed Circuit Board तो ऑब्वियसली प्रिंट कर सकते हैं, कई जगह पे सिल्क स्क्रीन बनाया जाता है, कहीं जगह पे मेटल का एक खूब सारा पीस बनाना है तो मेटल का ये बनाया जाएगा, मेटल में लेज़र का इस्तेमाल करके एक टेम्पलेट बनाया जाएगा, या डिपेंड करता है अलग अलग। लेकिन पहला स्टेप होता है डिज़ाइन बनाना। डिज़ाइन को आप कई बार एक नाम सुनते होंगे गर्बर फाइल। गर्बर फाइल समझिए एक स्टैंडर्ड सिस्टम है जिसका इस्तेमाल करके सारे मैन्युफैक्चरर्स क्रॉस कंपैटिबल बना लेते हैं। यानी ऐसा समझिए जैसे यूएसबी है, आपका जेपेग है, ये दोनों का इस्तेमाल करके आप कोई भी पेन ड्राइव से कोई भी फोटो इधर से उधर कर सकते हैं। ऐसे ही समझिए PCB की दुनिया में गर्बर फाइल का काफ़ी इस्तेमाल होता है। फिर ये समझिए कि आप करते क्या ना, जो आप fiberglass खरीदते हैं, जो आप PCB बोर्ड है, उसमें हमेशा पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट कॉपर की शीटिंग रहेगी। तो वो तो पूरा कंडक्टर हो गया, वो ऑब्वियसली उसको आपको तार में बदलना है, तो उसके लिए आपको उसे हटाना पड़ेगा कॉपर। ये बात समझना ज़रूरी है। आप कोई भी शीट खरीदते हैं उसमें पूरा हंड्रेड परसेंट कवरेज होता है, आप बस हटाते जाते हैं, भैया यहाँ हटा दो, यहाँ हटा दो, इसके बगल में हटा दो। आप ये समझिए ये सब्ट्रैक्टिव प्रोसेसिंग है, यानी कि पॉजिटिव कॉपर आता है, आप उसे हटा हटा के उसको नेगेटिव में बदल डालते हैं, समझिए नेगेटिव इमेज बनाते हैं आप। तो ये आप कैसे करते हैं, ये आप है। तो जनरली किया क्या जाता है, मास्किंग की जाती है कि इसके ऊपर एक खास तरह का एलिमेंट लगाया जाता है जो एक केमिकल से इसको प्रोटेक्शन करे, और वो बॉन्ड कैसे करेगा उसको यूवी लाइट का इस्तेमाल करके किया जाता है कि ठीक है हम इसके ऊपर एक प्रोटेक्शन लगाएंगे, प्रोटेक्शन को यूवी लाइट का इस्तेमाल करके क्योर करेंगे। यूवी लाइट कहाँ क्योर करेगा, वहीं पर आपका गर्बर फाइल आएगा, गर्बर फाइल का इस्तेमाल करके वो मास्क बनाया जाएगा। तो ठीक है, यूवी लाइट से वो एरिया प्रोटेक्टेड हो गया। अब इसे बाथ में डाला जाएगा जहाँ Etching का इस्तेमाल किया जाता है। Etching मतलब कि बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जो कॉपर को नोच के खा जाते हैं, तो वो सब एलिमेंट्स जो है मतलब जैसे आप लिक्विड बाथ में डालेंगे एच करके हटाते चला जाएगा, तो आपका नेगेटिव तैयार हो गया, यानी कॉपर हट गया है, अब आपके पास सारा ट्रेसेस बच गया है। तो ऐसे करके किया जाता है। और ये हुआ स्टेप वन, यानी अब आपके पास लेवल बन गया, यानी आपका डिज़ाइन बन चुका है, पीसीबी टेक्निकली हो चुका है। अब इसमें आप छेद करेंगे ताकि कनेक्शन हो सके, यानी कि कहीं पे थ्रू होल कंपोनेंट है, कहीं पे थ्रू होल कनेक्शन है, कहीं पे आ, मतलब कोई प्लग लगाने के लिए सोल्डर जॉइंट देना है, वो सब आप करोगे। अब इसके बाद सोल्डरिंग मास्क लगाया जाता है। आप जो कलर देखना, ग्रीन, ब्लैक, ब्लू, ये सब सोल्डरिंग मास्क का कलर होता है। ये मास्क इसलिए लगाया जाता है ताकि पहली बात तो ये कॉपर का परत एक ही साइड से चिपका हुआ है, उखड़ सकता है, तो पहले ये परत लगा देने से थोड़ा सा इसको और बॉन्डिंग मिल जाती है और इंसुलेशन का वैल्यू बढ़ जाता है कि मतलब वोल्टेज मूड हुआ तो कूद जाएंगे, वो नहीं कर पाता है, तो वो डबल बेनिफिट देता है। और इससे ये फायदा होता है कि जहाँ पे आप मास्किंग हटा देते हैं, ठीक है, मैंने ये पूरा मास्किंग किया लेकिन ये सब पैड पे मैंने मास्किंग हटा दी। अब अगर आप सोल्डर बस सीधा गिरा भी देते हैं इस पर, सोल्डर सिर्फ और सिर्फ वहीं फंसेगा, इसीलिए इसे सोल्डर मास्क कहा जाता है। ये सोल्डर को कह देते हैं ना, भैया तुम इधर उधर मत जाओ, तुम बस यहीं जाओ। या जैसे अगर ये बॉल ग्रिड अरे जो आप देखते होंगे माइक्रो प्रोसेसर को जोड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यहाँ पे अगर ये ऐसा नहीं करें तो सब एक दूसरे से सोल्डर हो जाएगा, क्योंकि सोल्डर बहुत नज़दीक है एक दूसरे के। तो इसीलिए मास्क का इस्तेमाल करते हैं। मास्क समझिए एक तौर से रिजेक्ट कर देता है ना, ना सोल्डर तुम इधर नहीं चिपकना है, तुमको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, तो इसीलिए सोल्डर मास्क लगाया जाता है। सोल्डर मास्क के बाद अब जो आपका एक्सपोज कॉपर है, यानी जहां पे आप सोल्डरिंग करना चाहते हैं, उसे टिनिंग किया जाता है। टिनिंग करने का मतलब है, ऐसा समझिए ऐसा कंपाउंड से रीइंफोर्स करते हैं जो सोल्डर को बहुत प्यार से खा लेगा, मतलब एक सोल्डर को रिजेक्ट कर रहा है, दूसरा सोल्डर को प्यार से बुला ले रहा है, अरे आओ तुम हमारे पास। तो ये दोनों का फ़ायदा इस्तेमाल करके हम लोग बहुत हाई स्पीड में सोल्डरिंग कर सकते हैं। इसी सब के कारण ये दो technology की, पहला टिनिंग कर रहे हैं, दूसरा आप मास्किंग कर दे रहे हैं। इसीलिए आप जो देखते हो सोल्डर पेस्ट लगा दिया मशीन और उसके ऊपर बस सामान रख दिया और उसको ओवन में डाले, वो खुद ब खुद कैसे हो गया एकदम एकदम चकाचक। वो इसी कारण से होता है कि दो चीज़ एक दूसरे को मदद कर रहे हैं। पहला एक चीज़ सोल्डर को हटा देता है, भैया तुम मेरे पे मत आओ, और टिन बोलता है तुम हमारे पास आ जाओ। तो ये दोनों का पुश पुल का फ़ायदा उठा के क्लीन से सफाई के तरीके से आप ये कर सकते हैं। बहुत कॉम्प्लेक्स जैसे बॉल बॉल ग्रिड अरे जैसा सोल्डरिंग काम किया जा सकता है। और इसके बाद एक फाइनल लेयर होता है, वो हर जगह किया जाता है, वो होता है सिल्क प्रिंटिंग, मतलब इसके ऊपर प्रिंट करते हैं। ये डिपेंड करता है, अगर आप किसी बड़े फैक्ट्री में गए वो बोलते हैं मेरे को सिर्फ सौ या डेढ़ सौ पीसीबी चाहिए, तो वो इंकजेट प्रिंटर से आपका प्रिंट कर देंगे। मतलब खास तरह का प्रिंटर रहता है जो मतलब ऑब्वियसली यूवी क्योर्ड रेजिन का इस्तेमाल करते हैं इंक का, ताकि वो थोड़ा टिकाऊ रहे, क्योंकि सब बोर्ड गर्म होता है। तो ये बनाने का ये फ़ायदा होता है कि इसमें आप लिख सकते हैं कि यहाँ पर रजिस्टर है, रजिस्टर का नंबर होना, मतलब दो ओम का रजिस्टर हो, यहाँ पर पाँच माइक्रो ओम का हो, मतलब आप लिख सकते हो। प्लस लिख सकते हो कि आपका जो आईसी लगेगा, आईसी का नंबर क्या है, ताकि कोई गलत मिसमैच ना कर दे, तो वो आप पे। और प्लस इस पर जनरली अगर आप कोई भी कंप्यूटर या टीवी या सब देखें, इस पर सीरियल नंबर लिखा जाता है, जैसे कि ताकि मतलब अगर मान लीजिए आप कागज़ पत्र खो देते हैं अपने motherboard का, तब भी वो सीरियल नंबर को स्कैन करके लोग पकड़ लेंगे कौन है, कहाँ है, कैसे बनाया गया था।
तो ये होता है Manufacturing स्टेप। अब ये स्टेप कैसे कैसे किया जाता है ये हर जगह अलग होगा। कौन कौन सा केमिकल इस्तेमाल किया जाता है रफली आपको भले मिल जाएगा कि ये है कंपाउंड, लेकिन उसमें कैसे मिक्स किया गया है, क्या उसका तिगड़म है, सीक्रेट सॉस है, वो सब पेटेंट रहता है। पेटेंट भी कहना गलत होगा, वो टेक्निकली टॉप सीक्रेट है, ट्रेड सीक्रेट जैसे कहा जाता है, जैसे बाहर बताते नहीं है, क्योंकि अगर आप सही से कर पाते हैं, Etching प्रोसेस ही सबसे फजीयत वाला है, क्योंकि आप समझिए कॉपर हटा रहे हैं तो वो जो सोल्यूशन है वो डाइल्यूट हो जाता है। तो कई जगह पर ऐसे सोल्यूशन के पीछे मेहनत की जाती है कि जिससे दोबारा रिचार्ज कर सके, क्योंकि बार बार फ्रेश केमिकल खरीदना महंगा बहुत पड़ता है। तो ये सब करना पड़ता है, यही समझिए स्टेप्स है, कैसे हो रहा है सब पे अलग अलग आता है, और आप अपने घर में भी कर सकते हैं अगर चाहें तो। तो अब बात करते हैं रूल्स एंड रेगुलेशन की, क्योंकि जैसे समझिए यूएसबी है, तो यूएसबी आप कैसे जानते हैं कि यूएसबी चलेगा, क्योंकि यूएसबी एसोसिएशन है, ब्लूटूथ है, कैसे चलेगा, ब्लूटूथ एसोसिएशन है, हर चीज़ के लिए कुछ रूल्स होने चाहिए तभी चल सकता है। और यहाँ पे फिजिक्स का रूल लागू हो जाता है, जैसे कि आपका जो विथ है, यानी आपका जो ट्रेस है पीसीबी में, वो कितना विथ होगा उसका और कितना हाइट होगा, ये डिपेंड करता है वो कितना एनर्जी कैरी कर सकता है। जैसे कि आपको ये पीसीबी का मैं एग्जांपल दूँ, आप तुरंत देख के बता सकते हैं कि ये पीसीबी जो थोड़ा ज़्यादा बड़ा है, ये मतलब ट्रेस जो है ये बना है हाई करंट के लिए। क्यों? क्योंकि ये ज़्यादा मतलब करंट को कैरी करने पर गर्म नहीं होगा, क्योंकि रेजिस्टेंस कम है। बाकी सब पतले पतले, अगर उसमें बहुत एम्पेयर डाले स्वाहा हो जाएगा। तो ये देख के आपको तुरंत समझ में आता है। इसीलिए मैंने पीसीबी को बस आप नज़र से देखेंगे आपको तुरंत पता चल जाएगा। motherboard में देखेंगे, देखिए जहाँ पावर डिलीवरी वाला सर्किट है, बड़े बड़े मस्त हष्ट पुष्ट तंदुरुस्त एकदम पीसीबी का ट्रेस बना रहेगा। और फिर ये तो हो गया थिकनेस से कम फ़र्क पड़ता है कि आपका कितना एम्पेयर वो हैंडल कर सकता है, क्योंकि है एक तार जैसा ही आप बना रहे हो, तो तार का जैसे लिमिट होता है कि ये गेज का तार इतना एम्पेयर को अच्छे से बर्दाश्त कर सकता है, ये गेज चाहिए अगर आप इतना एम्पेयर लेना चाहते हैं, ये Logic इसमें भी लगता है। और वो विथ को कंट्रोल करके किया जाता है, और दूसरा हाइट को यानी थिकनेस को कि कितना ऊंचा है। तो आपको कॉपर प्लेटिंग के लिए, जैसे मान लीजिए अगर आप कोई लो वोल्टेज सर्किट बनाए जिसमें बहुत कम एम्पेयर इधर से उधर होगा, तो जनरली जो आपका ये थिकनेस होगा, कॉपर लेयर की जो थिकनेस होगी वो बहुत कम होगी। लेकिन आप चाहते हैं बम बम हो, जैसे कि गाड़ी के लिए आप इन्वर्टर बना रहे हैं, बम बम उसमें एनर्जी इधर से उधर जाएगा, तब आप उसका कॉपर लेयर का थिकनेस ज़्यादा रहेगा। आप आराम से कोई भी पीसी Manufacturing साइट पर जाकर देखें तो उसमें बता देगा कि हम इतने पतले कॉपर का इतना दाम लेते हैं, मोटे कॉपर का इतना लेते हैं। और फिर डिपेंड करता है कितना वोल्टेज पे यह काम करे। जैसे कि motherboard में वोल्टेज बहुत कम होता है, motherboard में मेन सिस्टम के टाइम कभी भी 12 वोल्ट से ऊपर नहीं होना चाहिए। तो यानी कि कितना नज़दीक एक तार दूसरे तार के रह सकता है वो वोल्टेज पे डिपेंड करता है, क्योंकि वोल्टेज बहुत ज़्यादा है तार थोड़ा इमोशनल हो सकता है, वोल्टेज थोड़ा भावना में बह सकता है, बिजली इधर से उधर कूद सकती है। आप देखते हो कि आपके घर में आ, मतलब दो प्लग है, आ, ऐसे बगल बगल में दो है, एक में लाइव एक में न्यूट्रल है, आपका अराउंड टू ट्वेंटी वोल्ट है। लेकिन वहीं अगर हाई वोल्टेज लाइन देखते होंगे देखते होंगे भैया सबको कम से कम तीन फीट का गैप रखना पड़ता है। जैसे थर्टी थ्री के वी में तीन मतलब एक से दो फीट का रेडियस बनाइए, कभी भी एक दूसरे के नज़दीक नहीं आए, क्योंकि वोल्टेज बढ़ाने पे कूदने की कैपेसिटी बढ़ जाती है और हवा रोक नहीं पाता कूदने से। तो इसी कारण से वो यहाँ पे भी Logic लगता है पीसीबी में कि आपका ट्रेस कितना नज़दीक एक दूसरे के पास जा सकता है वो डिपेंड करता है वोल्टेज कितना है। जैसे कि मान लीजिए पाँच वोल्ट का है तो ट्रेस बहुत नज़दीक जा सकता है एक दूसरे के। इसीलिए आप कई बार नोटिस करें आपका मोबाइल का ट्रेस बहुत महीन होता है क्योंकि वोल्टेज बहुत कम होता है। वहीं पर आप देखें कोई बड़ा जैसे इन्वर्टर का सर्किट है उसमें सब ट्रेस तो थोड़ा गैप है, मतलब आराम से आप गैप देख सकते हैं दूसरे के बीच में, कारण कि वोल्टेज बहुत हाई है।
तो वही समझिए वोल्टेज और इस पर मतलब वोल्टेज को संभालने के लिए गैप किया जाता है और कितना उम्फ, कितना करंट, कितना एम्पेयर हैंडल कर पाएगा उसके हिसाब से इसकी थिकनेस और विथ हैंडल की जाती है। अब इसके बाद आता है, आप एक चीज़ नोटिस करेंगे पीसीबी में जनरली कभी 90 डिग्री नहीं दिया जाता है। ऐसा इसलिए नहीं कि फिजिक्स मना करता है कि नहीं कर सकते, आप कर सकते हैं अगर चाहते हैं, बस प्रॉब्लम होता है कि Etching जो एक प्रोसेस है वो कोई एकदम आ, मतलब प्रिसाइज नहीं है, और Etching क्योंकि लिक्विड और केमिकल का इस्तेमाल करके किया जाता है, गारंटी नहीं दे सकते। अगर नाइन्टी डिग्री करते हैं तो बहुत चांसेस होता है वहाँ कुछ ना कुछ बिगड़ जाएगा। तो इसीलिए जनरली एक रूल टाइप से बना लिया गया कि भैया फोर्टी फाइव पे ही रहो, नाइन्टी की कोशिश ना करें, क्योंकि गारंटी मतलब ये समझिए शुरू शुरू के टाइम में गारंटी नहीं दे पाते थे मैन्युफैक्चरर्स कि भैया अगर आप लिख देते हो अपने PCB Design में कि हमको 90 डिग्री चाहिए, वो कोशिश करेंगे। और आप कई जगह पे नोटिस करेंगे कि 90 डिग्री आपको टर्न्स मिल सकता है, लेकिन कोशिश की जाती है कि इसे दूर रहा जाए, क्योंकि उसकी ये जब Etching प्रोसेस होता है उस जगह पे काफ़ी फॉल्ट रेट आने लगता है। और प्लस इलेक्ट्रॉन उस जगह पे अलग तरह से थोड़ा नौटंकी करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो ये है इंटरफेरेंस है वो बढ़ जाता है, इसीलिए सबको हटाया जाता है। फिर समझिए ट्रेस मैचिंग, ये एक बहुत तिगड़म वाला बात है। ये आप खासकर कंप्यूटर में नोटिस करेंगे, ये स्विगली लाइन क्यों है, बेमतलब, मतलब ट्रेस निकला हुलुलुलु कर दिया और फिर वापस चला गया, भाई ऐसा क्यों? इसे कहा जाता है इंपीडेंस मैचिंग, लेंथ मैचिंग, अलग अलग लोग अलग अलग तरीके से बोलते हैं। हिसाब यह है कि जैसे मान लीजिए आप एक सिग्नल डेटा भेज रहे हैं, जैसे कि आपका प्रोसेसर से पीसीआई एक्सप्रेस के बीच में बारह तेरह मतलब कई सोलह तक समझिए तार निकल के चल रहा है, वो सोलह का सोलह तार एग्जैक्ट सेम लेंथ का होना चाहिए। लेकिन ऐसा कैसे होगा? पीसीबी आपका इतना मतलब ये जो पीसीआई बस का अडाप्टर होता है इतना फिजिकली बड़ा होता है, आपका प्रोसेसर इतनी सुन होता है, तो आप करेंगे क्या, आप एक ठो निकालेंगे और जो सबसे बड़ा आपको राउट करना है वो ले लेता है। अब जितने छोटे हैं उसको आप ज़बरदस्ती का ऐसे स्विगली करके उसका लेंथ मैच करेंगे। तो जैसे मान लीजिए रेजिस्टेंस उस जगह का नापेंगे तो मान लीजिए एक एम ओम है, मतलब रफली मान के चलिए एक ओम पे आप मान के चल रहे हैं, तो बाकी सबका आप करेंगे कि अरे इसमें कम हो रहा है इसको लंबा कर दो लाइन तक, जब तक एक ओम ना हो जाए, ताकि सब का सब सिग्नल एक टाइम पे पहुंचे। ये बहुत ज़रूरी होता है हाई स्पीड इक्विपमेंट्स के लिए। यानी कि जो आप लोग देखते हो कि जो motherboard P C I three point O को हैंडल कर लेता है versus three point four point O को हैंडल करता है, फोर पॉइंट ओ वाले का दाम बढ़ने का कारण एक ये भी है कि पीसीबी बनाने में बहुत मेहनत लगेगा इंजीनियर को, कि हर एक ट्रेस का मैचिंग बहुत परफेक्ट होना चाहिए। तो ये सब आपको बहुत सारा ऊट पटांग चीज़ दिखेगा कि भैया ये स्विगली लाइन क्यों डाला हुआ है, ये ऐसे कर्व करके क्यों किया हुआ है, 90 डिग्री क्यों नहीं, ये सारे चीज़ किए जाते हैं Manufacturing आसान करने में, इंपिडेंस मैचिंग के लिए और लेंथ मैचिंग के लिए किया जाता है। और ये सबको एक रूल के बुक में बांधा गया है ताकि ये रूल का फॉलो करके हर मैन्युफैक्चर, चाहे वो चाइना में हो, चाहे वो वियतनाम में हो, चाहे वो इंडिया में हो, चाहे वो यूएसए में हो, आप मतलब अगर आप ये रूल का फॉलो करते हैं वो गारंटी दे सकते हैं कि नहीं अगर आप रूल का फॉलो किए हैं तो हम इसको मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। उस रूल का एक बड़ा भाई है जिसका कहते हैं I P C triple two one. ये एक रूल सेट है जिसमें सब बनाया गया कि इतने वोल्टेज में अगर आप आपका पीसीबी है, मतलब इतना वोल्टेज के लिए आप मान लीजिए इन्वर्टर बनाए हो 220 वोल्ट के लिए है, वो उस कैसे हैंडल करेगा। फिर एक आप बनाते हो जो 600 वोल्ट के लिए है वो कैसे हैंडल करेगा, डिपेंड करता है। तो उसके हिसाब से वो पूरा रूल्स बुक्स में बनाया गया है कि आप कैसे सिग्नल मैचिंग करेंगे, आप कैसे एम्पेयर हैंडल करेंगे। और कई बार आप नोटिस करेंगे मल्टीमीटर में खास करके कि पीसीबी में छेद किया जाता है, मतलब एक गड्ढा खोद दिया जाता है।
वो कारण रहता है कि अगर वोल्टेज बहुत ज़्यादा भाग जाए तो वोल्टेज कूदने का हैबिट रखता है, तो अगर फिजिकल कनेक्शन ही तोड़ देते तो कूदने का चांसेस बहुत कम हो जाता है। तो वो भी किया जाता है कई जगह। फिर कई जगह पे होगा कि अंदर बहुत ही मोटा, मतलब एक कॉपर का लेयर, मतलब ग्राउंडिंग लेयर ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा है, वो कई बार इसलिए नहीं होता इलेक्ट्रिकली, वो कई बार इसलिए किया जाता है हीट सिंक के तौर पर वो काम करता है, मतलब गर्मी को फैला देता है। तो वो भी समझिए, ये सब एक सोच के बैठना पड़ता है, इसीलिए इसका रूल बुक्स बहुत सारा है और अलग अलग technology के लिए अलग अलग रूल बुक्स लगते हैं। अब बात करते हैं अगर ये आप खुद से करना चाहते हैं तो, तो पहली बात ये समझिए कि आपको पहले डिज़ाइन करना पड़ेगा। क्या आप कागज़ पे कर सकते हैं? कर सकते हैं, अगर आपका बहुत ज़्यादा पेशेंस है, बहुत ज़्यादा स्किल सेट, तो आप कर सकते हैं। लेकिन आम आदमी के लिए, आम ज़रूरतों के लिए आप की कैड का इस्तेमाल कर सकते हैं, डिज़ाइन स्पार्क PCB का इस्तेमाल कर सकते हैं, फैक्टराइजर का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे और एप्लीकेशन हैं जो आपको PCB को सॉफ्टवेयर में बनाने देंगे, ताकि आप पूरा डिज़ाइन बना सकते हैं, टेस्टिंग कर सकते हैं, मतलब वर्चुअल टेस्टिंग ही। लेकिन आप एक रफ आइडिया आराम से ले सकते हैं, उसके बाद उसको रिफाइन कर सकते हैं। या आप ऐसा भी कर सकते हैं, आपने मैं PCB बनाया, आप किसी इंजीनियर को दे दे, भला एक बार डबल चेक कर लो तो, क्योंकि आप Manufacturing भेज देंगे, मैन्युफैक्चरर का काम नहीं होता PCB को चेक करना, उसका काम होता है कि क्या ये बन सकता है कि नहीं, उससे ज़्यादा वो कुछ चेक नहीं करेंगे। तो ये हो गया फ्री PCB सॉफ्टवेयर। तो सॉफ्टवेयर के बाद अब आपको बनाना होता है मास्क। मास्क बनाने के लिए जनरली लोग लेज़र प्रिंटर का इस्तेमाल करते हैं, उसमें टोनर को एक प्लास्टिक शीट पे लेते हैं और उसे ये करते हैं, समझिए बार बार आयरन का इस्तेमाल करके उसे ये बॉन्ड कर दिया जाता है कॉपर लेयर से। ऐसा क्यों? ताकि एचेंट यानी जो उसको खोद के हटा देगा वो उसको इंटरफियर नहीं कर पाएगा, तो ट्रेस बच जाता है, बाकी सारा कॉपर स्वाहा हो जाता है। फिर इसके ऊपर आप पे आप मास्किंग करना चाहते हैं तो कीजिए, नहीं करना चाहें तो नहीं कीजिए। तो ये करने से करना सबसे आसान होता है। और अगर आप 10 साल पहले से देखेंगे कि लोग कैसे बना रहे हैं घर में PCB, तो जनरली यही रहता है। आ, बस एक बात ज़रूर याद रखिए, ये सब केमिकल सीरियस केमिकल है, बच्चों को खेलने की चीज़ नहीं है। अगर आप सीरियस नहीं है और आप नहीं सावधानी से हैंडल कर सकते तो इससे हाथ दूर रखें, काफ़ी भारी नुकसान हो सकता है, काफ़ी लोगों की काफ़ी इंजरियस हो चुका है। तो प्लीज़ सावधानी से, ये बच्चों को खेलने की चीज़ नहीं है, लगेगा भले कि बच्चों जैसा है, लेकिन ये सब केमिकल सीरियस है। समझ लीजिए कॉपर को खोद के हटा दे रहा है, ये एक सीरियस चीज़ है। तो मतलब अगर आप सीरियस हैं, मैच्योर हैं, आराम से कर सकते हैं, सावधानी से कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मतलब बहुत चीज़ गिरता पड़ता रहता है आपके हाथ से, प्लीज़ इस पर हाथ ना लगाएं। दूसरा, ये तो एक ऑप्शन हो गया केमिकल का, लेकिन केमिकल कई जगह पे होता है कि भैया केमिकल एक फजीयत वाला चाहिए, प्लस खरीदना मुश्किल है, तो क्या किया जाए। तो कई जगह पे छोटे छोटे सीएनसी मशीन आते हैं। ये सीएनसी मशीन सिर्फ एक काम के लिए बनाया जाएगा कि भैया हम PCB बनाते हैं। तो इसमें मैंने नीचे वीडियो दे दिया है, एक बहुत महंगा मशीन है और उसका सस्ते वर्जन भी आते हैं। तो ये तो पाँच लाख का है, इतना सा मशीन है पाँच लाख का है, लेकिन ये PCB बहुत सफाई से बनाता है। मतलब इसका मैंने नीचे वीडियो दे दिया, ऑलमोस्ट प्रोफेशनल लेवल का। और आप चाहें तो दो तीन PCB लेयर को ये कर सकते हैं, मतलब टू थ्री लेयर का PCB आप बना सकते हैं। मेहनत बहुत करना पड़ेगा, मैनुअल को अलाइनमेंट करना पड़ेगा, लेकिन केमिकल का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, मतलब सेफ इन्वायरमेंट हो जाता है, तो वो भी आप कर सकते हैं। या जो आजकल सबसे ज़्यादा पॉपुलर हो गया है कि शांति से आप डिज़ाइन बनाइए, टेस्टिंग कर लीजिए, भरोसा हो जाए आपको, उसके बाद शांति से इसे J S L P, J L C P C B में भेज दीजिए, P C B power dot com में भेज दीजिए जो इंडियन है। फिर ऐसे बहुत सारे आपको ऑप्शंस मिलेंगे जिसमें आपको सीधा रहता है कि आपको हम मतलब छः सौ रुपये में PCB बना के दे देंगे, आपको हम हज़ार रुपये में PCB बना के दे देंगे। तो यही रहता है। तो जनरली आपको कहीं देखने में मिलेगा दो डॉलर में है, तो बात यह रहता है कि दो डॉलर में है लेकिन शिपिंग चार्ज बहुत ज़्यादा रहता है। तो अगर आप सीरियस हैं तो ये सब ऑप्शन आज के टाइम में बहुत लो बजट में बहुत ज़्यादा कैपेसिटी लोगों को दे दे रहा है। काफ़ी सारे बंदे मतलब उनको आर्डिनो का कुछ पसंद आया, उन्होंने एक, अ, समझिए प्रोटोटाइप बनाया, प्रोटोटाइप बना के एकदम श्योर हो गया, चेक हो गया, और फिर हुआ कि यार ठीक है प्रोटोटाइप तो बना लिया, सब चीज़ काम कर, एक काम करते हैं PCB हम बना लेते हैं, दस तो उनको ऑर्डर करना ही पड़ेगा। अ, मतलब ये सब ऐसा नहीं देते एक PCB बनाने देंगे आपको, कम से कम चार या पाँच भेजना ही पड़ेगा। अ, सब पे रहता है, सब पे रहता है मिनिमम इतना साइज़ आप कम से कम खाइए। अब उसके अंदर आपका एक अटता है तो ठीक है, नहीं होता है तो जितने पूरा प्लेट भर के ही देंगे आपको, तो वो रहता है। इसीलिए आपको कहीं पे मिनिमम फाइव कॉपीज़ भेजिए, छः कॉपी भेजिए, डिपेंड रहता है। क्योंकि ये सब जो फैक्ट्री है, ये सब फैक्ट्री बना है लाखों पीस बनाने के लिए, एक दो पीस बनाने के लिए नहीं। वो एक दो पीस इसलिए कर रहे हैं ताकि समझिए सीडिंग कर रहे हैं, ये इनका आ, समझ लीजिए मार्केटिंग कॉस्ट में गिनाएगा। क्योंकि ऐसा कर देने से मान लीजिए आप J S L P C B का इस्तेमाल कर लेते हैं, अब वहीं पर आपका PCB बनने का आपको आदत पड़ जाता है, यहाँ पर मैं जाऊँगा इनको दूंगा, ये ऐसा करके ले आएंगे। और मान लीजिए आप कल को कोई बड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स बनाते हैं कि ठीक है जैसे मैंने ये इलेक्ट्रिक गाड़ी बनाई है, इसके लिए जो इन्वर्टर बनाया उसके लिए PCB कहाँ से बनाएंगे, शांति से आप यहाँ जाएंगे। तो वही है, ये आप कर सकते हैं। और इसे काफ़ी लोग ये करते हैं कि जो एक ठो बनाए और फिर बाकी सबको जो है अपने यूट्यूबर कम्युनिटी में भेज देते हैं, फिर इसमें भेज देते हैं, वो सब काफ़ी किया जा सकता है। मतलब अगर आपके पास स्किल है, आज के टाइम में PCB बनाना बहुत आसान काम हो गया। घर में भी आप कर सकते हैं, लेकिन आपको थोड़ा सा मैच्योरिटी देना होगा। सी एन सी से कर सकते हैं, महंगा बहुत पड़ेगा लेकिन किया जा सकता है। मतलब अगर वो केमिकल से दूर रहना है तो, क्योंकि केमिकल को डिस्पोज करने के लिए भी आपको मतलब थोड़ा फजीहत वाला चाहिए। इंडिया में तो आप कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन सावधानी बरतना ज़रूरी होता है। तो do it yourself का भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन PCB के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हो, कुछ सीखने को मिला हो, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दें, दोस्तों शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उसे समझता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट का जवाब देने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।